Hello my YouTube family, welcome back to the channel guys. कैसे हैं दोस्तों आप लोग? होप करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज आपके लिए लेके आए हैं 2022 की all NewRoyal Enfield Bullet 350 का स्टैंडर्ड वेरिएंट। ये स्टैंडर्ड वेरिएंट है, इसका नाम ही स्टैंडर्ड है और इसमें आपको दो कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, Onyx silver, Onyx black. Onyx silver colour अभी आपके सामने प्रेजेंट है, ऑल न्यू अपडेट और अपग्रेड के साथ आई है। सबसे पहला अपडेट आपको इसकी प्राइसिंग में देखने के लिए मिलने वाला है दोस्तों। तो सबसे पहले आपको इसकी प्राइसिंग ही बता देते हैं। तो इसका एक्शन प्राइस स्टार्ट होता है one lakh fifty seven thousand nine hundred ninety nine और ऑन रोड जो प्राइस है वो सिटी टू सिटी वेरी करती है। हमारी सिटी में इसका On-Road Price चल रहा है वन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड के आसपास। आपकी सिटी में जो भी इसका On-Road Price चल रहा होगा मुझे comment के थ्रू जरूर बताइएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर ले कि क्या कुछ आपको 2022 में अपडेट देखने के लिए मिल रहा है। तो सबसे पहली चीज़, ये जो कलर है बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है, ग्लॉसी में आपको फिनिश मिल जा रहा है, सीट सेम है, इंजन भी सेम है, टायर सेक्शंस भी सेम है, यहाँ तक कि रियर लुक एकदम सेम है। और यहाँ पर आपको जो चेंज देखने के लिए मिलेगा वो सिर्फ और सिर्फ इसके बेंड पाइप में देखने के लिए मिलेगा, जहाँ पर आप भी आपको कंपनी कैलेटिक कन्वर्टर और ऑटो सेंसर प्रोवाइड कर दे रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। बट ऑल ओवर जो इंजन है उसमें आपको वाइब्रेशन देखने के लिए मिलता है, तो ये आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है, क्योंकि बहुत जन को मन होता है कि वो बुलेट लें तो उसमें हल्का सा वाइब्रेशन हो, बी एस फोर वाला फील वो चाहते हैं। तो इस कंपनी आपको बी एस सिक्स में भी ये चीज़ प्रोवाइड करी है, आपको इस स्टैंडर्ड में भी वाइब्रेशन देखने के लिए मिलेगा। ऑल ओवर मैं आपको थोड़ी देर में इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुना दूंगा कि इसका एग्जॉस्ट नोट कैसा है और इसमें कितना ज़्यादा वाइब्रेशन है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे इसके चेंजेस और अपडेट्स के बारे में। अगर आप सोच रहे हैं इस बाइक को लेने के लिए तो एक बार इस वीडियो को पूरा देख लेना, आपके जितने भी डाउट्स होंगे इस वेरिएंट को लेके वो हम क्लियर कर देते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऑल ओवर के लुक्स के बारे में। तो लुक्स तो एकदम सेम आपको देखने के लिए मिल रहा है। कलर जैसे मैंने आपको कहा था दो मिलती हैं, अगर वो ब्लैक कलर आपने नहीं देखा तो आई बटन में लिंक आ रहा होगा, वो वीडियो जरूर चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों। ये रही इसकी की, की आपको कुछ इस तरह से देखने के लिए मिल जाती है। Royal Enfield का लोगो मिल जाता है दोनों ही तरफ देखने के लिए। अब जो लॉक सिस्टम है उसको चेंज कर दिया गया है गाइस। यहाँ पर आपको सिर्फ फ्रंट में ही अनलॉक और लॉक का ऑप्शन मिलता है, साइड में आपको कोई भी अनलॉक और लॉक वाला ऑप्शन नहीं मिलता है। All over halogen bulb setup मिलता है यहाँ पर आपको देखने के लिए, जिसका थ्रो और विजिबिलिटी अच्छी है। इंडिकेटर्स आपको बल्ब में देखने के लिए मिल जाते हैं विद ब्लैक फिनिश। कहीं पर भी इस वेरिएंट में आपको हज़ार लाइट का एडिशनल स्विच नहीं मिलता है, जो कि आपको रिवॉन सीरीज वाले बाइक्स में देखने के लिए मिलता है। इसमें आपको ऐसा कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलता है। रॉ रखा गया है, रेट्रो लुक में गाड़ी आपको मिल जाएगी पूरी की पूरी। यहाँ पर आपको सराउंडिंग में क्रोम का फिनिश मिल जाएगा, आपका हेडलाइट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाएगा देखने के लिए। मडगार्ड आपको मेटल में मिलेगा, जो कि मजबूती में बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिस्क मिल जा रहा है, ये सिंगल चैनल एबीएस में प्रेजेंट है। डिस्क आपको इसमें आ, मतलब एज कंपेयर टू क्लासिक उसके अपोजिट साइड में देखने के लिए मिलेगा। डिस्क साइज आपको मिल जाता है टू एटी एम एम का। टायर सेक्शन के बारे में बात करें तो सबसे पहली चीज़ इसमें आपको सिर्फ ट्यूब टायर मिलता है, क्योंकि स्पोक रिम्स मिलते हैं। टायर सेक्शन आपको नाइन्टी बाई नाइन्टी का मिल जाता है। डिस्क साइज आपको 280 mm का मिल जाता है। एबीएस सेंसर देख सकते हो, सिंगल चैनल एबीएस में प्रेजेंट है। कैलिपर्स मिल जाते हैं फ्रंट में, डुअल पिस्टन कैलिपर्स कंपनी आपको प्रोवाइड कर देती है। रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाता है राइट टू लेफ्ट, दो रिफ्लेक्टर्स भी कंपनी आपको प्रोवाइड कर देती है। तो ये तो बात होगी फ्रंट सेक्शन के बारे में दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर की ओर आपको दो गो पायलट लैम्प्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके रियर लुक के बारे में। तो रियर लुक से गाड़ी की पहचान ही आपको पता है कि सबसे पहली चीज़ तो ये ग्रैब रेल और इसका टेल लैम्प्स और इंडिकेटर्स। Royal Enfield की यहाँ पर आपको स्टिकरिंग मिल जाती है और टेल लैम्प से ही गाड़ी आप पहचान सकते हो कि ये स्टैंडर्ड है। ये इसका ऑल ओवर यहाँ पर आपको जो स्टैंडर्ड में टेल लैम्प्स और इंडिकेटर्स मिलते हैं वो बल्ब में मिलते हैं। साइड में आपको सारी गार्ड, सिंगल फीमेल फुटरेस्ट मिल जाती है। रियर टायर सेक्शन आपको थोड़ा सा ऑफ रोडिंग वाला टायर मिलता है देखने के लिए, जैसे कि आप देख सकते हो। रियर टायर सेक्शन भी आपको 90 बाई 90 का ही मिलता है स्पोक रिम्स के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हो स्पोक रिम्स आपको दोनों ही 19 इंचेस के मिल जाते हैं। रेयर में कंपनी आपको ड्रम प्रोवाइड कर देती है 153 mm का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ड्रम। तो ये बात होगी इसके रियर सेक्शन के बारे में। और यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने आपको कहा था कि इसमें आपको सिंगल फीमेल फुटरेस्ट देखने को मिलता है। पिलियन फुटरेस्ट आपको राउंड शेप में ही मिलते हैं, मतलब इसको अभी भी रेट्रो लुक रखा है कंपनी ने, जिसको बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। सस्पेंशन आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको जो सस्पेंशन कंपनी प्रोवाइड कर देती है twin shock absorber with five step adjustable pre loaded मिल जाते हैं। एग्जॉस्ट आपको फुल क्रोम में देखने के लिए मिलता है, विद बैंड पाइप में आपको कैलेटिक कन्वर्टर ऑटो ऑटो सेंसर मिल जाएगा। बुलेट 350 की आपको ब्रांडिंग मिल जाएगी इसके साइड पैनियर्स पर, दोनों ही तरफ आपको देखने के लिए मिलेगी। सीट मैं कंफर्टेबल तो नहीं बोलूँगा, बहुत ही रफ एंड टफ मिलती है, थोड़ी सी स्टफ सीट है यहाँ पर आप देख सकते हो, but seat all over look wise तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसका डिज़ाइन भी आपको कुछ इस तरह से देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर आप टैंक देख सकते हो, टैंक आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। बड़ा टैंक कंपनी आपको प्रोवाइड कर देती है। टैंक कैपेसिटी आपको 13.5 लीटर्स की मिल जाती है, रिजर्व मिल जाता है आपको 2.5 लीटर्स का। कंपनी क्लेम्स की ये बाइक आपको माइलेज प्रोवाइड करेगी 38 प्लस। Royal Enfield की ब्रांडिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगी और यहाँ पर आपको हल्के फुल्के ग्राफिक्स भी कंपनी प्रोवाइड कर देती है, तो ये आप देख सकते हो। और बात कर ले इस वेरिएंट में क्रोम का फिनिश आपको कहीं पर भी देखने के लिए ज़्यादा नहीं मिलेगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को एकदम नॉर्मल रखा गया है एनालॉग में, कहीं पर भी लो फ्यूल इंडिकेटर ये सब कुछ नहीं है, बस speedometer, odometer, fuel, engine malfunction और एबीएस लाइट बस। बाकी आपको अगर अपना फ्यूल चेक करना है तो आपको टैंक खोल के चेक करना पड़ेगा। Switches, low beam, high beam indicators, horn आपको सुना देते हैं। हॉर्न आप सुन सकते हो, डिसेंट सा है, ना ज़्यादा लाउड है ना ज़्यादा कम है, नॉर्मल सा है। एक किल स्विच मिल जाता है, सेल्फ वेरिएंट नहीं है दोस्तों, सेल्फ वेरिएंट के लिए आपको इलेक्ट्रा में स्विच करना पड़ेगा। ये स्टैंडर्ड वेरिएंट है तो इसमें सिर्फ आपको कंपनी किक प्रोवाइड करती है। और जो बुलेट लवर है उनको किक में मतलब गाड़ी ज़्यादा ही पसंद आती है, वो किक लवर होते हैं, उनको किक चाहिए रहती है। तो ये एक मतलब रॉयल पहचान है। अगर आप Royal Enfield में जुड़ना चाहते हो, परिवार में इनके जुड़ना चाहते हो, तो ये सबसे पहले ऐसी बाइक रहती है जिसको हर कोई पसंद करता है। ये मेरी भी फेवरेट है, उसलिए मुझको ज़्यादा पसंद है। ऑल ओवर बात कर ले इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में दोस्तों, तो इसका स्पेसिफिकेशन आपको वही मिल जाता है। डिस्प्लेसमेंट 340।
सिक्स सीसी का इंजन है P S nineteen point one P S है और टॉर्क है twenty eight N M four thousand R P M में। B S six fuel injection engine मिलता है आपको देखने के लिए। All over numbers of gears आपको फाइव मिल जाते हैं। ही एंड टो शिफ्ट वाला सिस्टम मिलता है देखने के लिए। और जो इसका गियर पोजिशनिंग है अच्छा है। यहाँ पर आपको side cut off sensor company provide कर देती है। यहाँ पर आप देख सकते हो सेंसर लगा हुआ है और डुअल स्टैंड आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो ये रही बाइक के ऑल ओवर रिव्यू कि इसमें क्या कुछ चेंजेस हैं। मिरर्स वही सेम है, मतलब ब्लैक कलर में है, कहीं पर भी क्रोम का फिनिश नहीं है। All over looks design specification एकदम सेम है। प्राइसिंग में हल्का फुल्का डिफरेंस है, बट 2022 में भी कंपनी आपको ये बाइक वाइब्रेशन वाले फील के साथ दे रही है। पर अगर ये बाइक आप लेना चाहते हो तो हम हमारे शोरूम में कांटेक्ट कर सकते हो। शोरूम के डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे दोस्तों। तो अभी आपको सुना देते हैं इसका एग्जॉस्ट नोट की, इसका एग्जॉस्ट नोट कैसा है और गाड़ी में कितना ज़्यादा वाइब्रेशन आपको देखने के लिए मिलता है। तो आइए बाइक को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कर लेते हैं बाइक को न्यूट्रल। तो यहाँ पर देख लेते हैं एक बार गाड़ी न्यूट्रल है कि नहीं, क्योंकि शोरूम के अंदर ही बाइक अभी लगी हुई है और मुझको किक से स्टार्ट करना है, ऊपर से एक हाथ से फ़ोन भी पकड़ना है। तो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं आवाज़ थोड़ी सी अभी मतलब आई थिंक फ्यूल कम है, बट देख सकते हैं आप। और वाइब्रेशन तो इतनी ज़्यादा हो रही है कि मैं आपको क्या बताऊं, पूरी की पूरी गाड़ी हिल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो गाड़ी में कितना ज़्यादा वाइब्रेशन आपको देखने के लिए मिलता है। पूरी की पूरी गाड़ी हिल रही थी, वाइब्रेशन आपको बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा इस वेरिएंट में। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ज़्यादा कुछ अपडेट नहीं है। जो भी अपडेट है वो सिर्फ इनके प्राइसिंग में हल्का सा इसका जो प्राइस है वो इंक्रीज कर दिया है कंपनी ने, क्योंकि इसमें आपको कैटालिटिक कन्वर्टर और ऑटो सेंसर देखने के लिए मिल रहा है। बट ऑल ओवर ये जो बाइक है बहुत ज़्यादा अच्छी है। अगर ये बाइक आपको परचेस करनी है तो आप हमारे शोरूम में कॉन्टैक्ट कर सकते हो। शोरूम के डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे दोस्तों। और मैं आपको लास्ट में बता देता हूँ इसका जो वेटिंग पीरियड आपको लगेगा वो लगभग टू से थ्री मंथ लगेगा अगर ये बाइक आप बुक करते हो तो। तो गाइस होपफुली ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हुआ होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक लाइक एक comment जरूर करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय एंड टेक केयर।